आज हम आपको बॉलीवुड की उस एक्ट्रेस के बारे में बताएँगे जो वर्तमान समय में सोशल मीडिया पर काफ़ी छाई हुई हैं। ये एक्ट्रेस बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपने बोल्ड लुक और हॉट पर्सनैलिटी के लिए जानी जाती हैं। बॉलीवुड इंडस्ट्री में इस एक्ट्रेस की एक्टिंग को काफ़ी सराहनीय माना जाता है और वाकई में इनका प्रदर्शन काफ़ी मनमोहक होता है। ये बॉलीवुड एक्ट्रेस बॉलीवुड इंडस्ट्री के मशहूर अभिनेता चंकी पांडे की बेटी हैं। हमारा इतना कहने के बाद आप तो समझ गए होंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही अनुमान लगाया है। हम बात कर रहे हैं अनन्या पांडे की। अनन्या पांडे को बचपन से ही अपने पिता की तरह एक्टिंग करने का शौक था, जिसके कारण इन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपनी पहचान बना ली है। अनन्या पांडे ने बचपन में ही तय कर लिया था कि वे अपने पिता के ही जैसे बॉलीवुड की एक जानी मानी एक्ट्रेस बनेंगी। इसके कारण उन्होंने बचपन से ही मेहनत करना शुरू कर दिया और वर्तमान समय में आप इनकी बुलंदियों को बखूबी देख सकते हैं। अनन्या पांडे बॉलीवुड इंडस्ट्री की एक जानी मानी एक्ट्रेस हैं। अनन्या पांडे ने बॉलीवुड इंडस्ट्री की बहुत सी फिल्मों में काम किया है और ये सभी फिल्में सुपर डुपर हिट हुई हैं। अनन्या पांडे को एक सफल मॉडल भी माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि अनन्या पांडे ने अपने बॉलीवुड करियर की शुरुआत मॉडलिंग से ही की थी। अनन्या पांडे बॉलीवुड इंडस्ट्री की जाने माने अभिनेता चंकी पांडे की बेटी हैं। अनन्या पांडे का जन्म उन्नीस सौ अट्ठानवे में 30 अक्टूबर को हुआ था। यदि बात करें अनन्या पांडे के जन्म स्थान की तो अनन्या पांडे का जन्म महाराष्ट्र के मुंबई में हुआ था। इनके पिता भी एक अभिनेता थे, जिसके कारण इनका प्रारंभिक जीवन काफ़ी अच्छे से व्यतीत हुआ है। अनन्या पांडे के बचपन की सभी ज़रूरतें पूरी हुई हैं। इनका पारिवारिक संबंध भी काफ़ी अच्छा है। इनके पिता के बारे में तो हम जानते ही हैं। इनके पिता बॉलीवुड इंडस्ट्री के जाने माने स्टार चंकी पांडे हैं। चंकी पांडे अपने समय के काफ़ी हैंडसम और स्मार्ट एक्टर थे। चंकी पांडे ने बहुत सी फिल्मों में काम किया है। चंकी पांडे को ज़्यादा से ज़्यादा फिल्मों में एक हीरो का किरदार निभाते हुए देखा गया है, परंतु ये कई फिल्मों में विलेन का किरदार भी निभा चुके हैं। यदि हम बात करें अनन्या पांडे की माता के बारे में तो उनकी माता का नाम भावना पांडे है, जो कि फैशन डिज़ाइनर हैं। भावना पांडे कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर के साथ साथ मुंबई में एक Family रेस्टोरेंट भी चलाती हैं। चंकी पांडे भी फिल्मों के अलावा अपनी पत्नी के साथ इस रेस्टोरेंट में हाथ बटाते हैं।
चंकी पांडे और भावना पांडे की एक और बेटी है, जिसका नाम है rysa pandey. Ananya Panday ने अपनी शुरुआती शिक्षा को धीरूभाई अंबानी इंटरनेशनल स्कूल, मुंबई, भारत से प्राप्त की है। अनन्या पांडे ने अपने आगे की पढ़ाई के लिए कैलिफोर्निया में स्थित विद्यालय यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ कैलिफोर्निया और लॉस एंजलिस में फैशन स्टडी में स्नातक भी किया है। अनन्या पांडे की शारीरिक बनावट काफ़ी अच्छी है। इनकी ऊंचाई लगभग पाँच फीट सात इंच है और इनका वज़न 50 किलोग्राम के आसपास है। अनन्या पांडे ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत साल 2019 से की थी। अनन्या पांडे ने साल 2019 में आई film student of the year two में टाइगर श्रॉफ के साथ नजर आई थी। अनन्या पांडे की इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ साथ तारा सुतारिया ने भी अभिनय किया था। Film student of the year two को धर्मा प्रोडक्शन के द्वारा बनाया गया था। अनन्या पांडे की ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुई थी और इस फिल्म में धर्मा प्रोडक्शन को भी काफ़ी अच्छी खासी कमाई हुई थी। Film student of the year two के बाद अनन्या पांडे को साल 2019 में आई फिल्म पति पत्नी और वो में देखा गया था। इस फिल्म में कार्तिक आर्यन और भूमि पेडनेकर का लीड रोल था। इसके अलावा इस फिल्म में भूमि भूमि पेडनेकर और अनन्या पांडे ने भी किरदार इस फिल्म में अनन्या पांडे ने तपस्या सिंह का किरदार निभाया था और भूमि पेडनेकर ने वेदिका त्यागी का किरदार। वर्ष 2019 में ये फिल्म 1978 ईस्वी में आई फिल्म पति पत्नी और वो पर आधारित थी। अनन्या पांडे की ये फिल्म भी सुपर डुपर हिट हुई थी।